हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम एक्सेल में date and time related functions को कवर करेंगे। हम सभी डेट और टाइम को किसी न किसी फॉर्मेट में मेंशन करते हैं। कभी हम डे, मंथ, ईयर यूज़ करते हैं which is D D M M Y Y. कभी हम मंथ, डे, ईयर यूज़ करते हैं जो कि M M D D Y Y. तो कभी हम मंथ को नंबर्स की बजाय वर्ड्स में लिखते हैं। एक्सेल इन सभी फॉर्मेट्स को सपोर्ट करता है और ये सेल्स में आइडेंटिफाई भी कर लेता है कि हमारा इनपुट जो है वो डेट है या नहीं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ लिखूँ वन ऑक तो एक्सेल ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेता है कि ये डेट है और आप फॉर्मूला बार में इस डेट को डिफ़ॉल्ट डेट फॉर्मेट में लिखा देख सकते हैं। एक फंक्शन जो हम आज की डेट को डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट में देखने के लिए यूज़ करते हैं वो है is equal to today function. ये वो डेट लिख देता है जो आज डेट चल रही है और जब भी शीट रिफ्रेश होगी ये फॉर्मूला भी रिफ्रेश होगा और ये डेट भी रिफ्रेश होगी। जैसे अभी ये ट्वेल्थ नवंबर दिखा रहा है, लेकिन मैं इस शीट को क्लोज करके कल ओपन करूंगा तो ये थर्टीन नवंबर दिखाएगा। Now function भी इसी के सिमिलर है। हम टाइप करेंगे is equal to now, tab, enter press करेंगे। अब आप यहाँ डेट के साथ साथ टाइम भी लिखा देख सकते हैं। जानने वाली बात ये है, हालांकि एक्सेल हमें डेट और टाइम रीडेबल फॉर्मेट्स में दिखा रहा है, लेकिन पीछे ये इसको नंबर फॉर्मेट में भी मेंटेन रखता है। अगर हम इस डेट को नंबर फॉर्मेट में चेंज करेंगे तो हम देख सकते हैं कि ये डेट एक रियल नंबर में चेंज हो गई है। जो इन नंबर्स का इंटीजर पार्ट है वो असल में 1 जनवरी सन 1900 से अब तक के दिनों का काउंट है। तो 1 जनवरी सन 1900 के लिए ये वैल्यू 1 होगी और 31 दिसंबर सन 1900 के लिए ये वैल्यू 365 होगी। आज 12 नवंबर 2018 है, जो कि 1 जनवरी सन 1900 से तिरालीस हज़ार चार सौ सोलह दिन है और डेसिमल पार्ट टाइम डिनोट करता है। तो 24 घंटे एक यूनिट होगा। 12 घंटे के लिए होगा 12 अपॉन में 24 इंटू में 1 is equal to point five. Six hours के लिए होगा six by twenty four which is point two five. अभी इस टाइम चार बजकर बत्तीस मिनट हो रहे हैं, जो कि 16 घंटे बत्तीस मिनट है, जो कि पॉइंट सिक्स नाइन निकल कर आ रहा है। अब हम एक्सेल में अवेलेबल कुछ common dates and time formats को देखते हैं। अगर इस डेट को हम किसी और फॉर्मेट में देखना चाहते हैं तो हम सेल पर राइट क्लिक करेंगे और फॉर्मेट सेल पर सिलेक्ट करेंगे। हम कैटेगरी मेन्यू में डेट को सिलेक्ट कर सकते हैं डेट को डिफरेंट फॉर्मेट्स में देखने के लिए, और हम टाइम को डिफरेंट फॉर्मेट्स में देखने के लिए टाइम सिलेक्ट कर सकते हैं, और हम कस्टम फॉर्मेट भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए कस्टम पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ टाइप पर क्लिक करेंगे और यहाँ कस्टम फॉर्मेट एंटर करेंगे। डे के लिए डी डी, मंथ के लिए एम एम अगर हमें कंप्लीट मंथ चाहिए तो हम M M M M type करेंगे। और ईयर के लिए वाई वाई और टाइम के लिए एच कॉलन एम एम और एंटर प्रेस करेंगे। और आप देख सकते हैं कि डेट और टाइम वैल्यू हमारे कस्टम फॉर्मेट में शो हो रही है। अगला हम डे, मंथ और ईयर फार्मूलाज देखते हैं। इन फार्मूलाज का यूज़ करके हम एक पर्टिकुलर डेट को डिफरेंट पार्ट्स में सेपरेट कर सकते हैं। ये मंथ का कौन सा डे है, ये निकालने के लिए हम टाइप करेंगे इज इक्वल टू डे और डेट सिलेक्ट करेंगे। आज नवंबर का बारहवां दिन है तो यहाँ हमारे सॉल्यूशन में भी बारह आया है। साल में मंथ का काउंट निकालने के लिए हम टाइप करेंगे इज इक्वल टू मंथ और ईयर सिलेक्ट करेंगे। तो नवंबर साल का ग्यारहवां महीना होता है और हमारे आंसर में भी ग्यारह आया है। इसी तरह साल निकालने के लिए टाइप करेंगे इज इक्वल टू ईयर और डेट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ हमारा 2018। ज़रूरी ऑपरेशंस जो हमें Date&Time Functions में करने चाहिए, जैसे दो डेट्स के बीच में टोटल नंबर्स और दो टाइम स्टैम्प्स के बीच में टाइम डिफरेंस निकालना। दो डेट्स के बीच में नंबर्स को निकालने के लिए आप is equal to days use कर सकते हैं। यहाँ टाइप करेंगे इज इक्वल टू डेज और दो डेट्स सिलेक्ट करेंगे। ये इन दोनों डेट्स के बीच के टोटल नंबर ऑफ डेज को लिख देगा। हम यह देख सकते हैं कि 1 नवंबर से 12 नवंबर के बीच में 11 दिनों का अंतर है, तो यहाँ 11 आया है। इसी तरह अगले केस में यहाँ 440 नंबर्स का डिफरेंस है। आप ये दो डेट्स को सब्ट्रैक्ट करके भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ भी हमें सेम रिजल्ट मिल रहा है। इस डिफरेंस को घंटों में निकालने के लिए हम इसे 24 से मल्टीप्लाई करेंगे और इसे मिनट्स में निकालने के लिए हम इसे आगे 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। दो डेट्स के बीच डिफरेंस निकालने का तीसरा तरीका है डेट डिफ फंक्शन यूज़ करके। ये फंक्शन हमें ये स्पेसिफाई करने के लिए अलाउ करता है कि हमें रिजल्ट में क्या चाहिए। या तो हमें डेज़ के बीच का डिफरेंस चाहिए, या फिर मंथ्स, या फिर ईयर्स का डिफरेंस चाहिए। डेज़ के लिए हम टाइप करेंगे is equal to date diff start date comma end date comma days के लिए डी, मंथ के लिए एम और ईयर्स के लिए वाई। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ सेकंड रो में दो डेट्स के बीच में 15 मंथ्स का डिफरेंस है। इसी तरह ये ईयर्स के डिफरेंस के लिए भी यूज़ होगा।
इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में।